नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आज आपके लिए एक नई स्टाफ नर्स वैकेंसी लेके आ गया हूं, जो कि गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी होने वाली है। ऑल इंडिया कैंडिडेट इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों के लिए अलग अलग पोस्ट यहाँ पे होने वाली है। तो भर्ती की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है। सभी नर्सिंग और पैरामेडिकल के फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर देना है और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पास मेरा बेल आइकन दबाकर ऑल का जो नोटिफिकेशन है उस पर क्लिक कर दे, ताकि नर्सिंग ट्रेंड के अपकमिंग वीडियो कभी मिस नहीं करोगे। तो क्या सबसे पहले आपको tata memorial centre TMC Mumbai की जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन करनी है। और अगर आपको साइट का नहीं पता है तो फेसबुक पे पेज है Nursing trends नाम से, उस पर मैंने साइट का लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करते ही सीधे आप इस होम पेज पे पहुंच जाओगे। यहाँ पे पहुंचते ही आपको सबसे पहले जो कैरियर का टैब दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है। इस कैरियर के टैब में टीएमसी में निकली हुई जितनी भी स्टाफ नर्स की वैकेंसी है वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप मोड है वो ओपन कर लेना हूँ, ताकि यहाँ पे जो वैकेंसीज है वो अपने को सबसे अच्छे तरीके से दिखाई दे जाए। तो गाइज टीएमसी की ऑल इंडिया में अलग अलग सेंटर है, उसके लिए अलग अलग ये वैकेंसी निकली गई है। अभी दो सेंटर के लिए वैकेंसी निकली गई है, जिसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर चौवालीस बट्टा दो हज़ार बीस और तैंतालीस बट्टा दो हज़ार बीस की अपनी बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो चौवालीस बट्टा दो हज़ार बीस है इसमें फुल टाइम पोजीशन है, नॉन मेडिकल पोजीशन है, जिसमें स्टाफ नर्स की भी पोस्ट होने वाली है और इनकी जो जॉब लोकेशन है वो आंध्र प्रदेश में होने वाली है। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मैं पहले ही यहाँ पे बता चुका हूँ। दूसरी जो पोस्ट है वो यहाँ पे स्टाफ नर्स ए की होने वाली है, जो कि तैंतालीस बट्टा दो हज़ार बीस का नोटिफिकेशन है। यह भी फुल टाइम पोजीशन है, नॉन मेडिकल है और ये टीएमसी की जो मुख्य हॉस्पिटल मुंबई है वहाँ के लिए ये वैकेंसी होने वाली है। दोनों ही पोस्टों में आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। चौबीस सात से ऑनलाइन फॉर्म है भरने वो स्टार्ट हो गए हैं और बारह आठ दो हज़ार बीस तक फॉर्म भरे जाएंगे। यहाँ पे नोटिफिकेशन को देखने के लिए आपको व्यू पे क्लिक कर देना है और यहीं से आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने की जो लिंक है वो भी मिल जाएगा। तो अपने यहाँ पे जो टीएमसी मुंबई का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले देख लेते हैं, उसमें क्या लिखा गया है। उसके बाद में अपने आगे है वो दूसरी जो आंध्र प्रदेश की जो मेल कैंडिडेट्स की पोस्ट है उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। ऑनलाइन फॉर्म है, गवर्नमेंट की वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है, ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जिसमें जैसे फीमेल नर्स ए की ये पोस्ट है यहाँ पे और ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है। एप्लीकेशन के लिए यहाँ पे लिंक दे दिया है, इस पर क्लिक करके आप फॉर्म भर सकते हैं। थोड़ी सी मैं इसमें समरी बता देता हूँ। बाईस सात दो हज़ार बीस को ये नोटिफिकेशन यहाँ पे आया गाइस। और क्वालिफिकेशन की भी बात कर लेते हैं, अदर भी बात कर लेते हैं, पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो फीमेल नर्स ए की पोस्ट है जो कि मेन मुंबई की हॉस्पिटल है, टीएमसी की मुंबई में आपकी जॉब लोकेशन होने वाली है। सत्तावन पोस्ट अनरिजर्व की है, सिर्फ फीमेल के लिए है ये पोस्ट, और मेल के लिए आगे बात करेंगे बत्तीस पोस्ट ओबीसी की है, सोलह एससी की है और दस पोस्ट एसटी की यहाँ पे रहने वाली है। पे लेवल से उनके अकॉर्डिंग पेमेंट मिलेगा नौ हज़ार तीन सौ लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस छियालीस सौ ग्रेड पे यहाँ पे मिलने वाला है। बेसिक चौवालीस हज़ार नौ सौ प्लस अलाउंसेस यहाँ पे रहने वाला है, जो कि गवर्नमेंट का पेमेंट होता है। तीस साल तक के जो कैंडिडेट्स है वो अप्लाई कर सकते हैं, इससे ज़्यादा एज के जनरल के नहीं कर सकते हैं। जो एज में रिलैक्सेशन है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग रहने वाला है। अब इसके बाद में यहाँ पे दे दिया गया है कि क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो गाइस यहाँ पे लिख दिया है कि जिन लोगों ने जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी की है उनको ऑन्कोलॉजी में डिप्लोमा होना ज़रूरी है, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। प्लस आपका दो साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस हो तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। जिन लोगों ने पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग या बीएससी नर्सिंग की है उनको भी दो साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस रिक्वायर है, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन तो आप अप्लाई कर सकते हैं और आपका एक्सपीरियंस है वो मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में होना चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है, बारह आठ दो हज़ार बीस तक अप्लाई करना है। ये सारी चीज़ आप फिर भी समझ गए होंगे। इसमें आगे कुछ बताने लायक है नहीं। जो दूसरी पोस्ट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे मैंने चौवालीस बट्टा दो हज़ार बीस बताया था, जिसकी आंध्र प्रदेश में यहाँ पे जॉब लोकेशन होने वाली है। इसको नोटिफिकेशन को अपने व्यू कर लेते हैं। इसमें देख लेते हैं कितनी पोस्ट है। मेल की जो पोस्ट है वो थोड़ी कम पोस्ट होने वाली है, लेकिन ऑल इंडिया की वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है, तो मैंने बता दिया है। चौबीस सात से फॉर्म स्टार्ट हो गए, बारह अगस्त दो हज़ार बीस तक फॉर्म भरे जाएंगे। यहाँ पे ये लिंक भी दे दिए गए। ये नर्स ए की पोस्ट है, दो नंबर पोस्ट दी गई है। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के लिए लिंक दे दिया गया है। मेल फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है। ये सारी चीज़ें हो गई है। गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी की बात कर चुके हैं। यहाँ पे वही क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, पोस्ट की बात कर लेते हैं, उसके बारे में यहाँ पे देख लेते हैं गाइज। तो गाइज यहाँ पे मैं पोस्ट के बारे में बता देता हूँ, पोस्ट इसमें कितनी रखी गई है उसके बारे में बात करेंगे, उसके बाद अपने चलते हैं आगे। तो गाइज ये नोटिफिकेशन है, इसमें पोस्ट है वो काफ़ी कम है। ये आ गई है नर्स ए की पोस्ट, जिसमें वन पोस्ट है वो ओ एच के लिए है और वन पोस्ट है वो एच एच के लिए है। यानी जो नर्स ए की पोस्ट है जिसमें मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, उसमें सिर्फ दो ही पोस्ट है। ऑल इंडिया की वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है। और ये दोनों पोस्ट भी यहाँ पे फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स के लिए रखी गई है, ओ एच फिजिकली और एच एच फिजिकली हैंडीकैप्ड है उनके लिए रखी गई है। और ये सेम का सेम जो फीमेल नर्स का क्राइटेरिया है वो का वो यहाँ पे रहने वाला है, वही लास्ट डेट रहने वाली है, वही एज रहने वाली है, वही पेमेंट रहने वाला है, वो का वही एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे रहने वाला है। आई होप इस वैकेंसी की पूरी इन्फॉर्मेशन आप समझ गए होगी। फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो फेसबुक पेज Nursing Trends पे जाकर आप मैसेज कर सकते हैं, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी mail id दी गई है उस पर मेल करके मुझसे पूछ सकते हैं। जल्दी हाजिर होता हूँ नेक्स्ट वीडियो लेकर, तब तक स्वस्थ रहे मस्त रहे। Thank you friends.